Hello friends, स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करूंगा, जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हैं कि जो हमारा Beam है वो छत डालने से पहले ही इस घर में दे दिया गया है और उसके ऊपर Brick work किया गया है, फिर shuttering का काम चल रहा है जो छत की आप देख पा रहे हैं, और उसमें फिर छत डाल दी जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ लोग कन्फ्यूज़न था कुछ लोगों का, उन लोगों ने मुझसे पूछा भी, तो सोचा मैं एक वीडियो बना देता हूँ इस टॉपिक पर। तो दोस्तों ये था कि क्या ये तरीका ठीक है या इस तरीके से हम डालते हैं तो कोई दिक्कत तो नहीं होगी, तो इसका क्या डिसएडवांटेज और एडवांटेज है वो आज आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करूँगा। सो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक देखना। तो दोस्तों जैसे आप देख पा रहे हैं जो Beam है हमारा वो पहले ही डाल दिया गया है। तो दोस्तों मैं एडवांटेज की बात करूं तो मुझे तो कहीं से कहीं तक इसका एडवांटेज दिखा नहीं। I hope अगर आपको कुछ ऐसा लगे कि हाँ ये ठीक है तो Comment में टाइप जरूर करना। अब मैं बात करता हूं कि अगर हम इसको पहले दे देते हैं तो हमें क्या नुकसान देखने को मिल सकते हैं और साथ में देते हैं तो क्या फ़ायदा हमें होता। देखिए दोस्तों, अगर हम अपनी जो छत की shuttering करते हैं और साथ के साथ जो हम छत Beam की shuttering भी करते हैं और फिर हम उसमें सरिया वरिया बांध कर Beam कास्ट करते हैं छत के साथ ही, तो होता क्या है दोस्तों, जैसे मान लीजिए आप छत की shuttering कर रहे हैं, उसमें आपने shuttering की जगह दे दी है Beam की दीवार के ऊपर। अब आप सरिया बांध रहे हैं तो हमारे जो टॉप बॉटम की सरिया रहती हैं रूम की, मान लीजिए कि दो रूम के बीच में एक दीवार है, तो उस दीवार पे जो हमने Beam दिया है तो उसकी जो टॉप बॉटम की सरिया रहेगी हमारी छत की, तो वो इसके नीचे से थ्रू आउट होते हुए जाएगी Beam के पास बीच में से। तो क्या होगा, हमारी एक पकड़ बन जाती है। इनकेस कभी हमारा अर्थक्वेक आता है या हमारी छत में कोई झुकाव आता है तो वो हमारा Beam उसको कवर कर लेता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे क्या हुआ है कि ये यहाँ पे अब होगा क्या कि दीवार के सहारे ही या दीवार के आसार पर ही छत को टेक दिया जाएगा और इस तरह कुछ कभी होता है। पहली चीज़ तो आप ध्यान रखना, जब हमारा Beam के ऊपर Brick work किया जाएगा और फिर छत के Brick work के ऊपर छत डाली जाएगी, तो जहाँ हमारे Brick work के जॉइंट होंगे दीवार के छत के पास और Beam के टॉप पर, तो वहाँ क्रैक तो आनी आनी है, आप ये तो ज़रूर देखना। जैसे कि आपको पता ही है कंक्रीट और Brick work के जॉइंट पर क्रैक आती है। अब बात करते हैं दोस्तों, जब आप छत डाल देंगे, छत डालने के कुछ समय बाद आप ये देखना है, जब छत डल जाएगी और जहाँ जहाँ हमारी दीवार जा रही है नीचे से, उस उस तरह या उस जगह पर आप देखेंगे कि वहाँ पे आपको छत के ऊपर भी हल्की सी क्रैक दिखाई देगी। मेरे को इस तरह की छत डलाई में ये क्रैक ज़रूर दिखाई दी है, एक तो आपको नीचे भी दिखेगी और एक ऊपर भी। और दोस्तों जो दूसरी चीज़ मैंने बताई थी, जो हमारी छत की सरिया होती है वो Beam के साथ ही बनती है और Beam हमारा छत के साथ ही कास्ट होता है, तो अच्छी पकड़ बनती है हमारे स्ट्रक्चर में, चाहे वो Beam स्लैब दोनों हो। और बात करेंगे दूसरी चीज़, तो आप ये देख सकते हैं कि कभी झुकाव आता है छत में तो हमारा Beam उसको कवर कर लेता है, लेकिन दीवार में इस तरह नहीं होगा, दीवार में आपको क्रैक भी देखने को मिल सकती है। तो इस तरह दोस्तों मुझे तो ठीक नहीं लगा। इनकेस अगर आपको कुछ सुझाव है तो Comment पे टाइप करें, और मेरी तरफ से यही सब था। तो इस तरह छत ना डालें तो ठीक है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो like करना, चैनल को subscribe करना नहीं किया है तो Bell icon को जरूर जरूर करना। Thanks for watching video, मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो।